स्क्रीन पे एक वीडियो देख रहे हैं मैं चाहती हूँ कि इस वीडियो को आप देखें यहां हाथ पटक पटक कर सबास सरीफ अपने डर को जाहिर कर रहे हैं अब इसका जवाब भारत ने यूएन में ही दिया है जानेंगे क्या हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ क्या में बहुत कुछ चल रहा है हम इसे की तरह CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ आईए जानते हैं इन ख़बरों को विस्तार से इरान के अंदर ना 6 ऐसे operations पहले कर चुका है इसराइल जिससे इरान हील चुका वैसे तो पूरी दुनिया में बात करें त और ये देखकर दुनिया खिल गई इससे पहले ये देखने को मिला कि इरान के अंदर ही हमास के हानियाए को इन्हों ने निसाना बना लिया ये भी बहुत बड़ी बात है इसके बाद एक चौकाने वाला देखने को मिला था कि किस तरीके से इरान के nuclear site पर हमला किया गया और इसके बाद देखने को मिला था कैसे इरान के scientist को एकदम सटीक तरीके से मारा गया और कहा जाता है कि इसमें AI का इस्तेमाल किया गया था इसके अलावे cyber attacks की तो भरमार है पर अभी एक और हमला हुआ है ऐसा कहा जा रहा है और इस हमले को इरान कुप चुप सम्हाल रहा है बाहर नहीं आने दे रहा है इसराइल ने हालिया दिनों में लगातार लेबनान और गाजा में operations किये हैं इसकी चर्चा दुनिया करती है लेकिन इन operations में जहां इसराइल ने हिजबुल्ला और हमास के कई commanders मारे हैं एक के बाद एक भीसन हमले किये हैं इसराइल ने इरान को ल बावजूद इरान इस बात पर फैसला नहीं कर पा रहा है कि उसे इसराइल का जवाब कैसे देना है कहा जा रहा है कि इरान में एक धड़ा अपनी सरकार से खुस नहीं है इसकी वज़े ये है कि इसराइल लेबनान में हमले करते हुए हिजबुल्ला को निसाना बना रहा है जो इरान का करीबी और पुराना सहयोगी है इसके बावजूद इरान चुप है इरानी राश्पती पेजस्कियान ने भी यूएन में कहा कि उनका देश सभी के लिए सांती चाहता है किसी से भी संगर्स का इरादा नहीं रखता है रिपोर्ट में कहा जाता है कि इरानी अधिकारी और इसलामिक रिवोलुस्नरी गार्ड कॉप्स के कमांडर ये कह रहे हैं कि इरानी सरकार अपने परमुक सयोगी हमास और हिजबुला के खिलाप आप जो है कुछ भी बोलने से बच रही है बोलने से क्यों बच रही है कि बार बार आप बोलते हो और कुछ होता नहीं है बात तो सही है पिछली बार उसके पिछली बार बोला लेकिन कुछ हुआ नहीं इसलिए इरान चुप है अलाकि इसे सग्य मानते हैं दो चीज़ पहली चीज़ की खाम नहीं और जो पेजस्कियान है उनके बीच में पटरी नहीं है और ये तालमेल की कमी दिक्कत कर रही है दूसरी चीज़ ये कही जारी है कि इसराइल जिस तरीके से आकरामक हो जाता है बहुत ज़्यादा चांस है कि जब युद्ध शुरू होगा तो अमेरिका साथ आ जाए और ऐसे में बट बड़ा हमला हो सकता है और इस हमले से बड़ी तबाही आ सकती है इस वजह से भी इरान थोड़ा कदमों को पीछे ले रहा है खेर जाए एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है वहीं एक बड़ा ही ग सहबाज सरीफ सहबाज सरीफ ने यहां अपना भासन शुरू किया और यह तो पक्का था कि सहबाज सरीफ कस्मीर को लेकर बोलेंगे लेकिन इस बार इन्होंने कुछ अलग ही बोल दिया एक ऐसा डर जो निकल कर सामने आया मैं चाहती हूं कि इस वीडियो को आप देखें Similarly, like the people of Palestine, the people of Jammu and Kashmir too have struggled for a century for their freedom and right to self-determination. Instead of moving towards peace, India has resiled from its commitments to implement the Security Council resolutions on Jammu and Kashmir. These resolutions mandate a plebiscite to enable the people of Jammu and Kashmir to exercise their fundamental right to self-determination. Ladies and gentlemen, since 5 August 2019, India has initiated unilateral illegal steps to impose what its leaders ominously call a final solution for Jammu and Kashmir. Day in and day out, 900,000 Indian troops terrorize the people of occupied Jammu and Kashmir with draconian measures including prolonged curfews, extrajudicial killings and the abduction of thousands of young Kashmiris. At the same time, in a classic settler colonial project, India is seizing Kashmiri lands and properties and settling outsiders into occupied Jammu and Kashmir in their nefarious design to transform the Muslim majority. इस वीडियो में देखने को यह मिल रहा है कि पाकिस्तान के परदान मंत्री सहबाद सरीफ को अब डर लग रहा है और वो क्या कह रहे हैं? वो यह कह रहे हैं कि देखिए जो कस्मीर यानि कि P.O.K. को लेकर यह कह रहे हैं अगर ऐसा हुआ तो हम भी चुप नहीं बैठेंगे वगेरा वगेरा एकदम से कैसे समय पलटता है वो देखने को मिल रहा है पियो के परकबजा, परमानु हमला, भारत के खिलाप यूएन में चाती पीटने लगे हैं सवासरी बॉखलाहट की वज़ा क्या है? कुटनितिक रूप से भी यहाँ पर पाकिस्तान हारा है इसलिए हारा है क्योंकि तूर्की ने साथ नहीं दिया है पर यह पहली बार है जब तूर्की ने साथ नहीं दिया और कस्मीर मुद्दे पर कुछ नहीं बोला और ऐसा नहीं है कि इसकी चर्चा नहीं हो रही है इसकी चर्चा पाकिस्तान में भी हो रही है पाकिस्तान में भी ये कहा जा रहा है कि तूर्की ने ऐसा ना करके अच्छा नहीं किया तूर्की को पाकिस्तान का साथ देना चाहिए तो यहां तो अपनी अपनी डफली अपना अपना राग है पर भारत नहीं क्या जवाब दिया इस्क्रीन पर इस वीडियो को सुनिये Mr. President, this assembly regrettively witnessed a travesty this morning A country run by the military with a global reputation for terrorism, narcotics trade and transnational crime has had the audacity to attack the world's largest democracy I speak about the reference to India in the speech भारत ने कहा कौन बोल रहा है, वो बोल रहा है, जो खुद आतंकवाद की factory है कौन हमें समझा रहा है, हमारे ही इलाके पर कबजा करके बैठा हुआ है, वो समझा रहा है कौन समझा रहा है हमें, वो समझा रहा है, जिसने हमारे देश के अंदर हमला किया जिसने मुंबई में हमला किया जिसने 1971 में नरसंगार किया क्या उसे दुनिया के सबसे बड़े लोकतंतर पर ये सब कुछ बोलना सोभा देता है उन्होंने कहा जिस देश के इतिहास में चुनाओं में गड़वडी है वो भारत के लोकतंतर में राजनीतिक विकल्प की बात कर इन्होंने बहुत सारी बातें यहां पर उडेल दी वैसे आपको बता दूँ पाकिस्तान को इस बार जटका लगा है क्योंकि इस बार अब धीरे दीरे देश ने तो बोलना बंद करी दिया था तूर्की भी साथ छोड़ देगा यह उमीद इनको नहीं थी वैसे आपको क्या ल आए जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़बर के साथ